Hello students, welcome to my youtubechannel Shz classes। तो आज इस वीडियो में हम जो class11 का यूनिट है फोर्थ, उसका जो क्वेश्चन ट्वेल्व है वो देखेंगे। तो क्वेश्चन में हमसे क्या कहा गया है कि H3PO3 can be represented by structures one and two, कि ये one and two two structures दिए गए हैं। Shown below, can these structures be taken as the canonical forms of resonance hybrid. तो क्या वन एंड टू को हम इसके रेजोनेंस हाइब्रिड मान सकते हैं? If not, यदि नहीं तो गिव रीजंस फॉर सेम। तो यदि नहीं है ऐसा तो वो क्यों नहीं है? देखो, इससे पहले वाले वीडियो में जो हमने इलेवेंथ क्वेश्चन डिस्कस किया था उनमें हमने दे, क्या देखा था कि जो भी रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स होंगी वो क्या होंगी, ऑलमोस्ट इक्वल इन एनर्जी, कि जो उनकी एनर्जी होगी वो ऑलमोस्ट इक्वल होगी। फर्स्ट कंडीशन तो हमने ये देखी थी, ठीक है। उसके बाद सेकंड में हमने क्या देखा था कि जो पोजीशन है वो एटम्स की वो चेंज नहीं होनी चाहिए, positions of atom does not change, कि जो भी हमने एटम लिया है उसकी जो पोजीशन है वो चेंज नहीं होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद क्या देखा था कि पेयर्ड अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन सेम होनी चाहिए। अब काम है अपना इसका। देखो यहाँ पे जो हमने लिया है H3PO3, इसमें तो एच अबव साइड है, ओ है यहाँ पे, इसमें क्या है ओ एच ओ एच है और ओ एच है, ऐसे है। इसमें क्या है ओ एच ओ एच दो है, ये तो बात ठीक है, लेकिन इसमें क्या है ओ एच की पोजीशन है चेंज है। तो यहाँ से हम क्या बोलेंगे कि no these two structures are not resonance hybrid of each other, of each other because position of atoms has been changed, क्योंकि यहाँ पे जो पोजीशंस है एटम की वो चेंज हो गई है, इसीलिए हम इनको रेजोनेंस हाइब्रिड नहीं बोलेंगे। तो यहाँ पे जो अपना ये ट्वेल्थ क्वेश्चन कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे इसके थर्टीन क्वेश्चन के साथ। Thanks for watching.